नमस्कार दोस्तों आज मैं दिखाता हूँ आपको धान काटने वाली मसीन यह ठिटर के पीछे की पुल्ली है यहां से आगे जाएगा यह साप्ट लगा हुआ है आगे थरफ तो चलिए मैं दिखाता हूँ आगे आगे कैसे यह नीचे से साप्ट आया है नीचे से साप्ट आके इधर आगे पुल्ली लगी है यहां से यह पीछे का भाग है अब इधर यह आगे आया यहां यह पुल्ली लगा के इसको डायट मसीन में कनेक्ट कर दिया हम आप दिखाते हैं आपको आगे मसीन का भाग मसीन में कैसे कनेक्शन देखिए दोस्तों यह फ्रेम जो लगाया गया है, इसको उठाने के लिए यहाँ पंप रखा गया है, यह उपन नीचे होता है, कल्टिबेटर की तरह, तो यहाँ फैन लगाये, पंप लगाया गया, अब देख सकते हैं, उस पंप को उठाने के लिए पाइप फिट की हुई है, और यह दाता है, धा बाइप गया है बाहुत बढ़िया, एक नमबाद, जादे दनादा हाह वे झाले लाइली कोई आतनी महेनत कार ना कर दो कि अ कर दो बार क्षाज करदा देर कर दो कि अ है ड़ उत्याइब कर सिर्टी है क्षार कर दो किया है पुली बड़ी परे हो जे परिश नहीं है अच्छा है अच्छा है अच्छा है